दोस्तों, अगर आपने कक्षा दस में संस्कृत विषय लिया है तो सुपारग का चरित्र चित्रण आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है और काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है। भैया कहते हैं हमें रटने में दिक्कत होती है। तो आज की वीडियो को ध्यान से देखना, बस आप लोग ध्यान से देखते जाइएगा, एक एक चीज़ आपको सीधा समझ में आएगी, रटने की ज़रूरत आपको बहुत ही कम पड़ेगी। ठीक है, बस आपको वीडियो एक बार देखना है और एक बार अपने से लिखने की कोशिश करना है, आपको पूरा समझ में आएगा, मैं ये गारंटी लेता हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं बोर्ड एग्जाम में आपको सुपारग का चरित्र चित्रण कैसे लिखना है। सुपारग या कह लो बोधिसत्व, इनका दूसरा नाम बोधिसत्व भी है। एग्जाम में आपको डराने के लिए बोधिसत्व भी लिख सकता है कि बोधिसत्व का चरित्र चित्रण लिखिए, तो एक ही है, चाहे सुपारक कहो चाहे बोधिसत्व कहो। ठीक है, तो चलो सबसे पहले आप लोगों को इनका परिचय डालना है। परिचय हेडिंग इसमें लिखेंगे सुपारग को बोधिसत्व के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद वह प्राचीन काल के एक कुशल नाविक थे। क्या थे? नाविक थे, यानी नाव चलाने वाले थे। सुपारग का चरित्र चित्रण इस प्रकार है, सिंपल शब्दों में। अब आपको पहली हेडिंग डालना है साहसी। इसमें लिखेंगे सुपारग समुद्री यात्राओं के एक कुशल ज्ञाता थे। इस संबंध में उनकी दूर दूर तक प्रसिद्धि थी, यानी समुद्र की यात्राओं के बारे में वो बहुत कुछ जानते थे, दूर दूर तक जाते थे यात्रा करते करते, तो दूर दूर तक लोग उन्हें जानते थे। वे भयंकर से भयंकर समुद्र की यात्रा करने में भी साहस नहीं छोड़ते हैं, अर्थात कैसी भी मुसीबत आ जाए समुद्री यात्रा में उन्हें पूरा सॉल्यूशन पता है। ठीक है, साहसी का मतलब यही है। अब आपको अगली हेडिंग डालना है उदार हृदय। इसमें लिखेंगे सुपारग अत्यंत सरल हृदय वाले थे। वह प्रार्थना करने वालों की प्रार्थना अवश्य स्वीकार कर लेते थे, क्योंकि एक बार कई लोगों ने उनको उनको कहा यार कि आप हमारे साथ चलिए, व्यापारियों ने, तो उन्होंने उनकी बात मानी और उनके साथ गए। इससे हम कहते हैं कि वो उदार हृदय वाले थे। एक बार भरुकच्छ से आए हुए, एक जगह का नाम है, ठीक है, भरुकच्छ से आए हुए व्यापारियों ने उनसे नाव पर साथ चलने की प्रार्थना किया, जिससे सुपारक सुपारग उनके साथ गए। अतः हम कह सकते हैं कि सुपारग एक उदार उदार हृदय वाले व्यक्ति थे। अब आपको अगली हेडिंग डालना है अहिंसावादी। इसमें लिखेंगे सुपारग अहिंसा सिद्धांत के मानने वाले थे, को मानने वाले थे। वे प्राणी मात्र की रक्षा करना अपना कर्तव्य समझते हैं। ठीक है, वे ईश्वर से प्रार्थना करके नाव को वापस लाते हैं और व्यापारियों के प्राणों की रक्षा करते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते होंगे तो ले सकते हैं। ठीक है, फिर हम चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। ये दूसरा स्क्रीनशॉट आपका रहेगा और ये तीसरा स्क्रीनशॉट रहेगा। हालांकि अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको हमारे टेलीग्राम पे आना है, ठीक है, टेलीग्राम चैनल पे। तो देखिए दोस्तों, हम आ चुके हैं नेक्स्ट पेज पे, जहां पे आपकी अगली हेडिंग रहेगी हितैषी मित्र। इसमें लिखेंगे दोस्तों सुपारग व्यापारी वर्ग के सच्चे हितैषी यानी हित चाहने वाले और मित्र हैं। वह सदैव उनकी मदद करते हैं। उनका यह कार्य उनके व्यापारी वर्ग के हितैषी और मित्र होने का परिचायक है। ठीक है, क्योंकि वो हमेशा व्यापारियों की मदद करते हैं, इससे हम कह सकते हैं कि सुपारग एक हितैषी मित्र थे। अब लास्ट में आपको निष्कर्ष हेडिंग डालना है, जिसमें सभी हेडिंग को कामा लगा लगा करके लिखेंगे। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सुपारग एक सरल हृदय वाले, साहसी, दयावान, अहिंसावादी एवं हितैषी मित्र हैं।
ठीक है, बोर्ड एग्जाम में अगर आप इनका चरित्र चित्रण इस तरीके से लिखेंगे तो कोई भी आपका एक भी अंक नहीं काटेगा, आपको पूरे चार में से चार अंक मिलेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के पास शेयर करना। मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।